नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप भारद्वाज WIN CLASSES के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। सभी को नमस्ते, सभी को राम राम, जय हिंदी, जय भारत। देखिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जबरदस्त ट्रिक डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछी पूछी जाती है। देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लिखना है बेटा इक्कीस और यहाँ पर लिखा हमने इकहत्तर और यहाँ पर लिखा बानवे। अब एक चीज को ध्यान से देखिए, पहला क्वेश्चन बनता है। देखिए ऊपर का टाइटल आप देख पा रहे होंगे क्या कि ऊपर का टाइटल आपको बता रहा है कि संशोधन। देखिए यहाँ पर ये जो है भाषा संबंधी जो संशोधन हुए वो कौन कौन से थे, एक तो इक्कीसवां, ठीक है, एक था इकहत्तरवां और एक बानवेवां, ठीक है। यहाँ पर लिख देता हूं मैं ताकि आपको दिक्कत ना आए। ये क्या है, इक्कीसवां और ये इकहत्तरवां, और अगर इसकी बात करें बानवेवां संशोधन किससे संबंधित है, हिंदी भाषा से संबंधित है, ठीक है। अगर हम पहली बात करें इक्कीसवां संशोधन कब हुआ, इक्कीसवां संशोधन कब हुआ, ये क्वेश्चन सीधा पूछा जाएगा तो आंसर क्या होगा, उन्नीस सौ सड़सठ। ये एग्जाम में पूछा गया है उन्नीस सौ सड़सठ में कौन सा संशोधन हुआ, इक्कीसवां संशोधन हुआ। उसके बाद आप देखिए भाई इक्कीसवां संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ, ठीक है जी, याद हो गया, भाषा संबंधी है। लेकिन इसमें कौन सी भाषा को जोड़ा गया, तो आपका आंसर क्या होगा, सिंधी, ठीक है, इसको याद रखेंगे। और ये हर बार क्वेश्चन में पूछा जाता है और जीके का भी क्वेश्चन है। उसके बाद हम बात करते हैं इकहत्तरवां संशोधन कब हुआ। इकहत्तरवां संशोधन हुआ उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कब हुआ, उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। अब क्वेश्चन ये उठता है इसमें कितनी भाषाओं को जोड़ा गया, संशोधन है तो कुछ ना कुछ जुड़ा होगा। जैसे पहले संशोधन मतलब इक्कीसवें संशोधन में सिंधी भाषा को जोड़ा गया, ऐसे ही उन्नीस सौ बानवे में अगर बात करें तो नमक को याद रखना बेटा, है ना, नमक सुना होगा ना आपने। अब इसका पोस्टमार्टम करेंगे मेरे सिरों, कैसे, देखिए यहाँ पर नैसे क्या बन गया, नैसे बन गया नेपाली बेटा, इसको याद रखेंगे नेपाली, ठीक है, एग्जाम में पूछा जाता है। और मैं से क्या बन गया, मणिपुरी, ठीक है, क्लियर, इसे लिखते रहे साथ के साथ, नेपाली मणिपुरी। और उसके बाद हम देखते हैं अगला है बेटा कोंकणी, क्या है, कोंकणी। तो यहां पर तीन भाषाओं को जोड़ा गया। अब क्वेश्चन ये है सर इससे पहले भाषाएं कितनी थी, तो मेरे शेरों आपको केवल याद रखना है क्या, जब संविधान बना था, संविधान यहां पर लिख देता हूं बेटा, संविधान जब बना था, संविधान जब बना था तो हमारे पास कितनी भाषाएं थी, चौदह भाषाएं थी। कितनी भाषा थी बेटा, चौदह, ठीक है। यहां पर एक और देखेंगे, क्या उसमें हिंदी और उर्दू शामिल थी, तो आपका आंसर होगा हाँ सर, हिंदी और उर्दू शामिल थी। ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो संविधान जब बना था हिंदी और उर्दू क्या थी, शामिल थी, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर आपने नोटिस किया चौदह भाषाएं हैं और एक जब प्लस एक जब प्लस कर देते, जोड़ देते तो कितनी होगी, पंद्रह, और पंद्रह और यहाँ पर अगर हम ये होगी एक हमारी, ठीक है, एक को प्लस किया और यहाँ पर हमने तीन को प्लस किया, कितनी होगी, पंद्रह और तीन अठारह। अब यहाँ पर देखते हैं बानवेवां संशोधन कब होता है। बानवेवां संशोधन होता है मेरे शेरों दो में। कब होता है? 2003 में। और बेटा आपने कोर्स का नाम सुना होगा जो कि डेंटल कोर्स होता है, दांतों से संबंधित कोर्स होता है, जिसका नाम होता है बीडीएमएस। क्या होता है? बीडीएमएस। अब यहां पर देखिए ये बीडीएमएस की फुल फॉर्म क्या है, एग्जामिनर पूछता है। बी से हो गया बोडो, ठीक है, क्या हो गया? बोडो। डी से क्या हो गया? डोगरी। क्या हो गया? डोगरी। लिखते रहे साथ के साथ। और एम से क्या हो गया? बोडो डोगरी। और ये हो गया हमारा मैथिली। क्या हो गया? मैथिली। उसके बाद अगला जो है ये क्या है? संथाली। तो यहां पर आप देखेंगे चार भाषाओं को जोड़ा गया। किसको जोड़ा गया? यहां पर ली कर देते हैं, प्लीज इसको कर लेना, संथाली। तो यहां पर देखेंगे हमने कितनी भाषाओं को जोड़ा भाई? चार को। अब संविधान जब बना था कितनी थी? चौदह। चौदह में एक जोड़ा बेटा कितना हो गया? पंद्रह। और पंद्रह में हमने तीन को जोड़ा कितना हो गया? अठारह। और अठारह में चार को जोड़ा तो क्या हो गया? बाईस। तो वर्तमान समय में कितनी भाषाएं हैं बेटा? वर्तमान समय की बात की जाए तो क्या है? बाईस है। इसको आप याद रखेंगे कि भाषाओं की संख्या कितनी है? बाईस, और जो कि आठवीं अनुसूची से संबंधित है। तो इन संशोधन को प्लीज आप रिवाइज कर लेना, जो भी मैंने आपको बताया इक्कीस इकहत्तर बानवे। और इससे क्या होगा, आपको सब कुछ याद हो जाएगा और इनको आप ट्रिक के साथ भी याद कर सकते हैं और वैसे भी। ठीक है बेटा, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई चीजों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।